तो चलिए आज हम मैं आप लोगों के साथ शेह कर रही हूं अपने किचन की स्पेशल जुकीनी की सबजी जो की बेसन वाली बना दी हूं मैं तो उसके लिए चाहिए आपको जुकीनी प्यास साथ मैं आपको चाहिए इंसेंट पॉट इंसेंट पॉट में ही सबजी ये बनाने वाली हूं आज मैं तो इसलिए मैं आज आप लगों के साथ इंस्टेंट बेसन वाली जुकьीनी की सब्जी कर रहे हैं इंस्ञाट के अंदर पहले हम तेल करम करने के लिए रख देंगे ताकि वह साटे मोड़ पे तोड़ा घगरम होता रहे उसके अंदर हम डालेंगे पंच PURAN N Bye पंच पुरन मसाले के अलावा हम उसके अंदर दालेंगे बेसिक मसाले, ये मैंने कटोरी में ले लिए है, बेसिक मसाले में अड़ करी हूँ, नमक, लाल मरची, हल्दी, थोड़ा सा लसन का पाउडर, अमचूर, और ये कसूरी में थी, उसके साथ ही हम इसके अंदर डालेंग क्योंकि दही अपने आप में ही खटा होता है तो वो सारे मसालों को खीच लेगा इसी लिए क्योंकि हम वैसे भी उसके अंदर बेसिक मसाले डाल रहे हैं साथ में इसके अंदर चाहिए रहेगा यह कुछ मुठी भर मुणफली के दाने जो आप पीस कर रख सकते हैं साइड में मैंने हाथो हाथ पीस के साइड में रख लिये हैं चलिए तो बनाना स्टार्ट करते हैं इंस्टेट पॉट का तेल गरम हो जाए उसके अंदर आपको डालना है पंच पूरण मसाला अच्छे से गरम हो जाए अच्छे से सुतल जाए उसके अंदर हम डालेंगे प्यास प्या या हलका भूरे रंगा होना चाहिए बस प्याज हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे अधरक का पेस्ट जो की अधर की इसके रखी है अधरक आप ग्रेट भी टाल सकते हैं पेस्ट नुवा भी डाल सकते हैं अधरक की क्वांटिटी थोड़ी कम रखी गा क्योंकि अधरक अपने आप में बहुत तीखा होता है गरब मसारा डालने की जरूरत ही नहीं पड़ती है यह नैचरल होता है चाहे तो आप बजार वाला भी स्टोर मेट भी ले सकते हैं जो की अधरक लसन का पेस्ट आता है तो बस उसे डाल दिया है अच्छे से उसे मिक्स करने के करने के ताकि कोई गठानी या कोई लम्स ना रह जाए अच्छे से मिक्स करते जाईे जब यह पूरी करीके से मिक्स हो जाये उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे शारे निया सिर्ट लिए है तेल पी जायां सारे मसाली आपस न हम ऐसे हम तो युहां निया भूल भूलारं भा depicted में ज़की सब्सक्राइब ए तेल कोई भीडया उते हैं तो यह जिए कम आपस में भीड़ हैbon कि बड़े बड़े नहीं ढाले हैं नहीं भड़े डाले नहीं पक नेमें टाइम लगता है। पेसे में डाल की मड़ी वड़े C के ड़ी और बेजन वाला है कंथे जोड़ो गुल के रखे ता उन्हा होसे सबस्टन दा अबरो गाई के अचुहें पानी नहीं मिला न लग जा है ये जोड़ावाने लग state में अचुह喜ने, तो इसके अंदर थोड़ा सा आपको पानी मिक्स करना है याद रखिए जुकीनी एक परेकी की तुररी है जिसे हम कॉर्जट भी कहते हैं उसकी सब्जी बन रही है वह अपने आप में एक स्लाइमी सा पद्दार छोड़ती है स्लाइमी स्टीकी उसमें से कुछ निकलता है जूस टाइप वह आपस में पानी का काम कर जाता है बस इसे आपको अच्छे से मिक्स करके रख देना है उपर से जब आप इंस्टेट पॉट का ढगाएंगे तो याद रखिए उसके पर इंस्ट्रेक्शन दी गए हैं सीलिंग कर बडाएंगे तो प्रेशर नहीं बनेगा इसे हमेशा ओफ रखना है ताकि प्रेशर बन सके यद रखी ऑफ करना है बस उसके बाद हम इसके लिकुद्व इसके त्म्परचिर पर जाएंगे इसके वापस से इसे अन करेंगे ए मैंनूल दबा कर इसे सयंट कर देंगे जो की 8 minutes का by default sign होता है मैं हर बार एजस करती रहती हूं इसलिए हर बार चेंज हो जाता है नहीं तो इसका by default जो store company की तरफ से आता है वो 8 minutes का होता है बस इसे low pressure पर रखेंगे low pressure पर यह अपने आप on भी हो जाएगा off भी हो जाएगा 8 minutes के बाद आपकी यह सबजी बनके तयार हो जाएगी चलिए 8 minutes के बाद जब हम इसका प्रेशर को कर इसे खोलेंगे तक इसकी अपने आप में CT निकलेगी CT अपने आप वेंट हो जाएगी आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है अगर extra CT हो तो उसे वेंटिंग पर रखके pressure on कर दीजे बस release हो जाने के बाद आपको इसका ढकन खोलना है ढकन आपको धीरे mode में खोलना है don't be so fast otherwise अपने आपको जला सकते हैं तो चलिए यहां पर हमारी सब्जी बन चुकी है बहुत ही यमी यमी सी यह एक ऐसी सब्जी है जो घर में सब लोग खाना पसं करते हैं आप इसे रोटी पराठा पूरी चावल पुलाओ किसी के भी साथ सर्फ कर सकते हैं बस अगर आपको अगरम बेसन वाली जुकीनी की सब्जी तुरई की सब्जी एंजोई बाई